जय शिव शंकर मित्रों, मैं आप सभी का हरीश पांडे दिसंबर 2022 का makar rashifal लेकर के उपस्थित हूँ। मैं आप सभी makar rashi वालों को बतलाऊँगा कि दिसंबर 2022 का महीना आप सभी लोगों के लिए कैसा जाने वाला है, अच्छा या बुरा, पॉजिटिव या निगेटिव, क्या उपाय करने होंगे, मैं ये भी बतलाऊँगा। बस आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले एक आवश्यक सूचना कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिख-, दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। मित्रों, डायरेक्ट कॉल ना करें, मैसेज करें। तो चलिए मित्रों, शुरुआत करते हैं दिसंबर 2022 का makar rashifal. और मित्रों, मैं प्रयास करूंगा कि मैं आप लोगों को हर हफ्ते का साप्ताहिक राशिफल भी दे दिया करूं। और मेरा ये भी प्रयास रहेगा कि मैं आप लोगों को दैनिक राशिफल भी देने का प्रयास करूं रोजाना, चूँकि मेरी व्यस्तता बहुत ज़्यादा है और आपकी डिमांड भी बहुत ज़्यादा है और व्यस्तता के कारण मैं वीडियो दे नहीं पाता हूं, जिस कारण से कि आपको निराश होना पड़ता है। उसके लिए मैं आपसे क्षमा प्रार्थी हूं। मित्रों, शुरू करते हैं दिसंबर 2022 का makar rashifal. देखिए मित्रों, आप makar rashi वालों ने अब तक बहुत ही ज़्यादा कष्ट सहा, आर्थिक रूप से, मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से, मानसिक, मानसिक रूप से, हर तरफ से आप makar rashi वालों ने बहुत ही कष्ट सहा है। लेकिन अब दुख का समय समाप्त हुआ। अब दिसंबर का पवित्र महीना चालू हो रहा है और समस्त ग्रहों की चालू चाल को मिला करके और प्लस शनि की sade sati की चाल को देखते हुए ये दिसंबर का महीना आप लोगों के लिए इतना शानदार जाने वाला है कि पूछिए मत। अब ये अलग बात है कि बस वही लोग परेशान होंगे जिनकी कुंडली में शनि की स्थिति, चंद्रमा की स्थिति खराब होगी। इसलिए अपनी कुंडली में शनि की स्थिति मालूम करके उस अनुसार उपाय कर लें आप। सब तो सबसे पहले मैं बात करता हूं आर्थिक रूप से आपका दिसंबर का महीना कैसा रहेगा। चूंकि sade sati के दूसरे चरण में आप makar rashi वाले पाई पाई को तरस गए, पैसों के लिए तरस गए। आपकी बहुत सारी ज़रूरतें पैसों के अभाव में पूरी नहीं हो पाती थीं और इसके लिए आपको कर्ज लेना पड़ता था, इधर उधर मुंह ताकना पड़ता था। तो दिसंबर का महीना आर्थिक रूप से आपके लिए बहुत ही शानदार रहने वाला है। आपकी इनकम बहुत बढ़िया रहने वाली है, आपका बिजनेस बहुत अच्छा चलने वाला है।
ये बात बिल्कुल तय है। आपकी डेली इनकम में इंक्रीजमेंट होगी, आपकी इनकम इंक्रीज होगी, हालांकि थोड़ा धीरे धीरे इंक्रीज होगी क्योंकि स्पीड तो पकड़ेगी सत्रह जनवरी के बाद ही। अभी मैं उस पर वीडियो बनाने वाला हूँ, बनाऊंगा। लेकिन दिसंबर में धीरे धीरे आपकी इनकम को आप बढ़ता हुआ महसूस करेंगे। और इतना ही नहीं, आपके पैसों की सेविंग भी थोड़ा थोड़ा होना शुरू हो जाएगी दिसंबर महीने में। लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा, दो पैसा कमाने की लालच में गलत रास्ते पर मत चलिएगा। अगर गलत रास्ते पर आप चल गए तो फिर यहाँ पर sade sati का क्रम आपके लिए उल्टा हो जाएगा। गलत रास्ते पर नहीं चलना है। makar rashi वालों के लिए बहुत से लोग प्रश्न करते हैं कि आखिर makar rashi जब शनिदेव की राशि है तो शनिदेव अपनी makar rashi को इतना कष्ट क्यों देते हैं? अरे भैया, आप जिस शर्ट को पहनते हैं उस पर थोड़ा सा कोई दाग लग जाए तो आप उसको, उस दाग को छुड़ाने के लिए लग पड़ते हैं। क्यों? क्योंकि ये आपका शर्ट है। उसी प्रकार से शनिदेव makar rashi वालों में जैसे ही कोई त्रुटि देखते हैं, खराबी देखते हैं, बुराई देखते हैं, तो उस बुराई को दूर करने में वे तत्काल लग जाते हैं और तत्काल ही दंड दे करके उसे शुद्ध कर देते हैं। दूसरा कोई गलती करेगा तो उसे तत्काल दंड नहीं मिलेगा, लेकिन makar rashi वालों से अगर कोई गलती हो जाएगी तो तत्काल ही उन्हें पनिशमेंट प्राप्त हो जाती है। <clears throat> ये बिल्कुल मानी हुई बात है। बिल्डिंग मटेरियल्स और शेयर मार्केट में आप दिसंबर महीने में निवेश कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा फायदा होगा, बहुत ही अच्छा मुनाफा होगा। बस एक बार अपनी कुंडली चेक करवा लीजिएगा, कहीं आप धोखा न खा जाए। शनि की स्थिति बढ़िया रही तो आप बहुत ही बढ़िया मुनाफा कमाएंगे शेयर मार्केट के माध्यम से, ठीक है। विद्यार्थियों की अगर बात करूं तो विद्यार्थियों के लिए दिसंबर का महीना बहुत ही सौभाग्यशाली रहने वाला है। उन्हें सुख सुविधाएं प्राप्त होंगी, सुख सुविधाओं के साथ अपनी पढ़ाई को पूरा करने का सौभाग्य प्राप्त होगा। और इतना ही नहीं, विद्यार्थियों की एकाग्रता, मानसिक शक्ति दिसंबर महीने में काफ़ी बड़ी हुई नजर आएगी, जिसके फलस्वरूप वे अपने विद्यालय में, कोचिंग में अच्छा प्रदर्शन करते हुए देखे जाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए विद्यार्थियों के लिए ये महीना लाभदायी रहने वाला है और आप विद्यार्थीगण इस दिसंबर महीने का पूरा पूरा लाभ उठा लीजिए। अब मैं बात करूं सेहत के दृष्टि से, बहुत से makar rashi वाले भाई बहन मुझे कमेंट करके बोलते हैं कि सेहत ठीक नहीं रहती है, बीमारियां हावी रहती हैं। तो देखिए, एक बात आप जान लीजिए, अभी शनिदेव वर्तमान में आपके लग्न पर विराजमान है। लग्न का मतलब क्या? आपका शरीर, सेहत, स्वास्थ्य, आपका चंद्रमा यानी मन।
तो अब क्या है कि अब लग्न पर से शनि की छाया धीरे धीरे हट रही है और शनि देव बढ़ रहे हैं दूसरे घर की तरफ, कुंडली के द्वितीय भाव की तरफ। तो जाहिर सी बात है दिसंबर महीने में आपका स्वास्थ्य ठीक ठाक रहेगा, बढ़िया रहेगा, किंतु थोड़ी बहुत समस्याएं तो सताएंगी ही सताएंगी। ये प्रकृति का नेचर है। जब आपने ये शरीर धारण किया है, अरे अवतारी महापुरुषों को भी रोग व्याधियां सताती हैं, तो आप किस खेत की मूली हैं। तो स्किन इन्फेक्शन, पाँव में दर्द, ध्यान रखिएगा, ये उतरती हुई sade sati है, पाँव में दर्द जरूर देगी, घुटनों में तकलीफ जरूर देगी, ये बात बिल्कुल तय है। हाँ, आपके पेट की सेहत में धीरे धीरे सुधार होगा, आपके डाइजेशन की प्रॉब्लम में धीरे धीरे सुधार जरूर होगा। अब पहले की अपेक्षा आपका डाइजेशन अच्छा रिएक्ट करेगा, जिससे कि आप ठीक ढंग से भोजन कर पाएंगे और उसे डाइजेस्ट कर पाएंगे। लेकिन फिर भी मैं आपको सलाह दूंगा कि दिसंबर महीना भले ही आपकी सेहत की दृष्टि से ठीक ठाक है, किंतु आपको खाने पीने में लापरवाही नहीं बरतनी है। खाने पीने में आपको सावधानी बरतते हुए चलना है, ठीक है, क्योंकि अभी भी sade sati का दूसरा चरण है, तो लापरवाही अगर आप करेंगे तो परेशानी होगी। मैं फिर से कह रहा हूँ, दिसंबर महीना बढ़िया है, लेकिन लापरवाह इंसान के लिए कभी भी कोई भी समय बढ़िया नहीं होता है, इसीलिए आपको लापरवाही नहीं करनी है। हाँ, एक समस्या है कि परिवार में कलह कलेश किसी गलतफहमी के कारण हो सकता है, तो गलत फहमियों को आपको हवा नहीं देनी है। और जब तक आप अपने आंखों से न देख लें, अपने कानों से न सुन लें, तब तक आपको किसी बात की पुष्टि नहीं करनी है, या किसी की प्रसन्नता हेतु दबाव में आकर के आपको कहीं किसी बात को स्वीकारना नहीं है, वरना वहाँ पर झगड़ा, तनाव, किचकिच होगा ही होगा। बात समझ में आई? तो दिसंबर महीने में ये सावधानी रखनी है, किसी भी गलतफहमी को तूल नहीं देना है, वरना तिल का ताड़ बनते देर नहीं लगेगा और घर परिवार का माहौल बिल्कुल बिल्कुल बिगड़ जाएगा। हाँ, दिसंबर महीने में संतान पक्ष को लेकर के आपको थोड़ा कष्ट प्राप्त हो सकता है, संतान की उदंडता से आपको अपमानित हो सकता है, होना पड़ सकता है, इस बात का थोड़ा ध्यान रखिएगा। तो अपने आचरण और अपनी संतान के आचरण दोनों पर आपको ध्यान रखना है, समझे ना। अब क्या है कि दिसंबर महीने में शत्रु पक्ष थोड़ा मजबूत होता हुआ दिखेगा, लेकिन आप पर हावी नहीं हो पाएगा। अगर आप शत्रु पक्ष की बातों में आ गए तब तो फिर दिक्कत होगी, समस्या हो सकती है, लेकिन दिसंबर माह में शत्रु पक्ष थोड़ा बढ़ा हुआ दिखेगा। भाई बहनों से संबंधों में सुधार हो सकता है दिसंबर महीने में। इस इस दृष्टिकोण से दिसंबर महीना आपके लिए काफ़ी सौभाग्यशाली है, ठीक है। तो वैवाहिक जीवन और प्रेमी जोड़ों के लिए दिसंबर का महीना बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। वैवाहिक लोग और प्रेमी जोड़ों के लिए ये दिसंबर का महीना इतना सपोर्टिव रहेगा जीव दोनों लोग एक दूसरे को बेहतर तरीके से समझेंगे और खुशनुमा पलों का आनंद उठाएंगे। कोई भी तकरार जो अब तक चलती चली आ रही थी वो दिसंबर महीने में समाप्त होगी। तो ये दिसंबर का महीना आप दोनों प्रकार के लोगों के लिए काफ़ी लकी रहने वाला है। तो मित्रों, ये रहा दिसंबर का राशिफल। आपको कैसा लगा अपना विचार ज़रूर रखिएगा। और क्या मैं इसी प्रकार हर महीने का राशिफल देता रहूं या क्या मैं साप्ताहिक राशिफल देता रहूं, इस पर अपने विचार ज़रूर रखिएगा आप। मैं जानना चाहता हूं, मेरी जिज्ञासा है। और एक बात ज़रूर कहूँगा कि अगर दिसंबर महीना आप पूरी तरह अनुकूल चाहते हैं तो आप शिव पंचाक्षर स्तोत्र का प्रतिदिन पाँच बार पाठ करें, ठीक है। शिव पंचाक्षर स्तोत्र का प्रतिदिन पाँच बार पाठ करें, आपका दिसंबर महीना अनुकूल रहेगा। किंतु फिर भी सबसे बेस्ट उपाय तो यही होता है कि आप अपनी कुंडली का निरीक्षण करवाएं, उस कुंडली में शनि और चंद्रमा की स्थिति को जानें और उस अनुसार उपाय करें, तो आप सभी कष्टों से मुक्त हो जाएंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। जाते जाते फिर से कह दूं कि यदि आप मेरे माध्यम से अपनी समस्याओं का समाधान चाहते हैं, अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं, तो आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करें। मेरा व्हाट्सअप नंबर है eight five four double zero nine six seven three zero. ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। मित्रों, डायरेक्ट कॉल ना करें, मैसेज करें, ठीक है। तो मैं चलता हूँ। जय शिव शंकर।